आगामी मई 2023 में दो बड़े एग्ज़ाम हैं। पहला एग्ज़ाम 14 मई को है यूपीपीसीएस का एग्ज़ाम, और दूसरा एग्ज़ाम 28 मई को है IAS का एग्ज़ाम। परीक्षा से पहले का ये समय संपूर्ण रिवीजन का समय होता है और अभ्यास का समय होता है। तो आप सभी की लगातार डिमांड पर Azad IAS Academy के एप्लीकेशन पर कंप्लीट रिवीजन क्रैश कोर्स आपके सभी के लिए लाया गया है। और ये क्रैश कोर्स में जितना भी आपका प्रारंभिक परीक्षा का पाठ्यक्रम है, देखिए IAS के लिए अलग क्रैश कोर्स है, यूपीपीसीएस के लिए अलग क्रैश कोर्स है, दोनों के लिए अलग-अलग क्रैश कोर्स हैं, अलग-अलग रिवीजन कोर्स हैं, जिसमें आप सभी का कंप्लीट रिवीजन इस समय करवाया जाएगा। जो भी आपका पाठ्यक्रम है, जैसे इतिहास है, भूगोल की विषय वस्तु है, भारतीय राज्य व्यवस्था की विषय वस्तु है, अर्थव्यवस्था की विषय वस्तु है, बजट और इकोनॉमिक सर्वे जो अभी होता है, करंट अफेयर्स आपका जितना भी है, साथ ही पर्यावरण की विषय वस्तु है, या उत्तर प्रदेश राज्य विशेष जो यूपी स्पेशल से जुड़ी हुई चीज़ें जो उत्तर प्रदेश वाले बच्चे हैं, आप सभी के लिए कंप्लीट रिवीजन पूरे सब्जेक्ट का बहुत फास्ट ट्रैक आप सभी को करवाया जाएगा इस अवधि में। तो आप सभी के लिए बैच ओपन किए गए हैं और ये बैच लाइव भी होंगे, साथ में रिकॉर्डेड टारगेट भी आपको दिए जाएंगे, बुक्स को लेकर के भी आपको गाइड किया जाएगा इस पूरे टाइम पीरियड पे, और साथ ही आप सभी को टेस्ट सीरीज भी अवेलेबल होंगी। टेस्ट सीरीज अलग से आप सभी को लेना होगा, ऐप में टेस्ट सीरीज भी अवेलेबल कराई गई है, टेस्ट सीरीज का भी टारगेट दिया जाएगा आपको। तो इसमें फुल लेंथ टेस्ट होंगे, सी साइट के भी टेस्ट होंगे, साथ ही प्रीवियस ईयर के टेस्ट भी हम आपको करवाएंगे। सब्जेक्ट वाइज करंट अफेयर्स के भी यहाँ पर टेस्ट होंगे। तो टेस्ट का बैच आप सभी का आ चुका है, साथ ही आप सभी का कंप्लीट रिवीजन कोर्स आप सभी का आ चुका है। तो Azad IAS Academy ऐप में आप सभी जा करके इन दोनों बैच से जुड़ सकते हैं। मैं आपको एक बार दिखा देता हूँ। ये देखिए, ये आपका, मैं एक बार आपको दिखा देता हूँ। हाँ, अब आप देख पा रहे होंगे ऊपर देखिए, ये आपका IAS का बैच है। हाँ, ये आप देखिए, ये आपका IAS का बैच है और काफ़ी बड़ी संख्या में बच्चे जुड़ चुके हैं। ये IAS 2023 बैच नंबर 11 है और इसके बाद यूपीपीसीएस का बैच नंबर 4 है आपका। यहाँ पे देखिए यूपीपीसीएस का बैच नंबर 4 है। तो आप सभी इनमें जुड़ करके अपनी तैयारी प्रारंभ कर सकते हैं। आप सभी को बिल्कुल बेसिक से लेकर के चलेंगे, पहले एक बार थोड़ा सा आपके एग्जाम के पैटर्न को लेकर के और फिर subject wise fast track revision कराएंगे, बहुत तेज़ी से रिवीजन कराएंगे और रिवीजन भी बहुत बेसिक से एडवांस लेवल तक का होगा। जो परीक्षा में आने वाले जो प्रश्न हैं उन प्रश्नों की प्रकृति के आधार पर ही चीज़ों को आपको बहुत टारगेटेड और फोकस्ड स्टडी कराई जाएगी। तो आप सभी हमारे साथ जुड़ सकते हैं। Azad IAS Academy का ऐप डाउनलोड करिए और डाउनलोड करके इन दोनों बैच से जुड़ करके और साथ ही टेस्ट सीरीज से जुड़ करके आप एक स्ट्रक्चर्ड वे पे पूरा का पूरा कंटेंट करिए। लाइव क्लासेस में जल्द ही आपको वर्कशॉप सेशन के माध्यम से पूरी रणनीति बताई जाएगी और साथ ही आप सभी की पूरी तैयारी को लाइव प्लस रिकॉर्डेड क्लासेस के माध्यम से, वीकली टारगेट्स के माध्यम से आप सभी का क्लास कंप्लीट कराया जाएगा। तो चलिए बैच के अंदर मिलते हैं, क्लास के अंदर मिलते हैं।